डिफिकल्ट कहना पता नहीं कितना सही होगा, लेकिन हाँ आज के समय में हम ये कहेंगे आसान भी नहीं रहा है। अगर आप सही अप्रोच से नहीं पढ़ रहे हैं तो ये आसान कभी भी नहीं था। साठ सत्तर परसेंट लोग तब भी फेल होते थे। तो क्योंकि हमारे पास समय है तो हमें तरीके से पढ़ना होगा। चलिए शुरुआत करते हैं, समझते हैं चीज़ों को। ये आपकी सीटेट की वेबसाइट है, इस पर आपको प्रीवियस ईयर मिल जाएंगे। तो सबसे पहला काम कीजिए, प्रीवियस ईयर डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप बैच में जुड़ रहे हैं तो आप कुछ भी मत कीजिए, एक प्रीवियस ईयर डाउनलोड मत करिए, एक किताब मत लीजिए, कुछ मत करिए। सारे टीचर्स, नोट्स, मॉक टेस्ट सब कुछ आपको वहीं मिल जाएगा। अगर लास्ट में पॉसिबल हुआ तो कुछ ऑफलाइन क्लासेस भी दे देंगे दिल्ली में, और बताओ। ठीक, तो ये क्वेश्चन पेपर के सेक्शन में जाएंगे, यहाँ सारे पेपर्स आपको मिल जाएंगे दो हज़ार अठारह से अब तक के, और इतने ही करने की आवश्यकता है। ठीक, चलिए समझते हैं। ये है सिलेबस जो हर साल सेम ही रहता है, है ना। अगर हम देखें तीस नंबर का सिलेबस है, जिसमें पंद्रह नंबर सीडीपी के हैं यानी चाइल्ड डेवलपमेंट के हैं, पाँच नंबर का इंक्लूसिव एजुकेशन और लर्निंग एंड पेडागॉजी। ये हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ लेते हैं एक बार और देखते हैं कि हमें ध्यान किस चीज़ का रखना है। चलिए अगर हम सिलेबस को देखें तो ये है पिछले साल का सिलेबस, आपने यूट्यूब पे देखा होगा, मैंने डिस्कस किया था, हर साल डिस्कस करती हूँ कई सालों से। ठीक, इसके अलावा अगर हम देखें ये है इस साल का सिलेबस। फर्क क्या है? जीरो फर्क, कोई फर्क नहीं है, है ना। इसको थोड़ा बेटर तरीके से एक जगह पे समझाया गया है, समझते हैं। ठीक, और इस बार कितने क्वेश्चन किससे आए वो भी देख लेते हैं, और किस नेचर के क्वेश्चन आए वो देख लेते हैं। ये दोनों ही paper, paper one paper two मैं आपको सॉल्व भी कराऊंगी एक अलग से सेशन में। ठीक है, यूट्यूब पे भी हम लोग काम करेंगे। ये जो सेशन है आपका ये ऐप पर भी चल रहा है, यानी करियर will ऐप पर भी लाइव है और यहाँ पर भी यानी यूट्यूब पर भी। तो जो लोग बैच में एनरोल्ड हैं वो लोग के जो कमेंट्स हैं वो मैं थोड़ी देर बाद देखूंगी, क्योंकि अभी आज का जो ये सेशन है वो आपका दोनों जगह चल रहा है। देखिएगा तीन सेक्शन है। सेक्शन वन में चाइल्ड डेवलपमेंट यानी बाल विकास आता है, जिसकी वेटेज है पंद्रह नंबर की। ठीक, इस बार क्या रहा वो देख लेते हैं थोड़ा सा कि किस सेक्शन से कितने क्वेश्चंस आए, क्या परिवर्तन हुआ है कुछ, या फिर चीजें बिल्कुल सेम ही हैं, कोई दिक्कत नहीं हुई है, बताइएगा एक बार। अगर हम चाइल्ड डेवलपमेंट की बात करें जो कि एक सेक्शन है, ठीक, तीन सेक्शन है टोटल तीस नंबर के, ऐसा नहीं दस दस नंबर के नहीं है, ये थ्री सेक्शंस हैं थर्टी मार्क्स जो आपके कवर करते हैं। ठीक है, देख पा रहे हो होपफुली। चाइल्ड डेवलपमेंट से क्वेश्चंस जो आए इस बार वो सोलह क्वेश्चंस हम कह सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस पियाजे और वाइगोत्स्की से ही इन सोलह में से आठ क्वेश्चन आए हुए हैं। पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलबर्ग, कोहलबर्ग से दो क्वेश्चन है, बाकी जो चार चार क्वेश्चन है वो पियाजे और वाइगोत्स्की से हैं। तो आठ क्वेश्चन तो इन सोलह में से हाफ जो वेटेज है वो तो पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलबर्ग की थियरी की ही हो गई है। एक और थियरी आती है जो हावर्ड गार्डनर का एक क्वेश्चन आता है, इसके अलावा कोई थियरी खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। ठीक, तो अगर हम देखें यहाँ पे बाकी के आठ में आपका चाइल्ड डेवलपमेंट में जो अदर कॉन्सेप्ट्स हैं, जैसे तीन क्वेश्चन है आपके डेवलपमेंट पे कि फिजिकल डेवलपमेंट रेट कहाँ कम होगा कहाँ ज़्यादा होगा, उसके अलावा चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन पे एक क्वेश्चन, जेंडर पे एक क्वेश्चन, सोशलाइजेशन यानी सामाजिकरण पे एक क्वेश्चन, है ना। तो ये आठ आठ सेक्शन बांट दिया। ये पियाजे मैं लिख देती हूँ, पियाजे, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग।
इन तीन को मिला के ही आठ नंबर हैं। तो अब आप समझ रहे हैं कि कितनी इंपॉर्टेंट थियरीज हैं। तो बाल विकास का जो सेक्शन है जिसमें बच्चे का विकास कैसे होता है, वो बड़ा कैसे होता है, कैसे उसका सामाजिक विकास, उसका जो शारीरिक विकास है, उसके जेंडर को लेकर के कॉन्सेप्ट, उसका कैसे वो सोशलाइजेशन, उसका सामाजिकरण कैसे होता है, प्याजे क्या कहते हैं, वाइगोत्स्की क्या कहते हैं, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन क्या होती है, ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ आ जाती हैं। ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है, कुछ चौदह पंद्रह ही टॉपिक हैं और उतने ही क्वेश्चन आपको इस सेक्शन से देखने को मिल जाते हैं। ठीक, इंक्लूसिव एजुकेशन की अगर हम बात कर रहे हैं तो इंक्लूसिव एजुकेशन दूसरा टॉपिक है। इसकी वेटेज अगर आप पेपर में देखेंगे ना, अगर सिलेबस में देखेंगे तो पंद्रह नंबर की है और कम से कम भी क्वेश्चन इससे सोलह आए हुए हैं, यानी एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा ही है। और भी कुछ क्वेश्चन हैं जो इसी पे आधारित हैं। अगर आपने ये वाला सेक्शन अच्छे से कर लिया पंद्रह नंबर का तो कम से कम भी बीस नंबर आप ले आएंगे, क्योंकि बाकी के चार पांच क्वेश्चन होंगे जो इसी से इसी पे आधारित हैं, लेकिन वो इस सेक्शन में चले जाते हैं, मैं अभी बताऊंगी। इंक्लूसिव एजुकेशन की जो वेटेज है वो है पांच नंबर की। ठीक, कितनी है? पांच नंबर की। और इस बार आया कितना है? I think छह नंबर, छह क्वेश्चंस जो है आपके इससे आए हुए हैं, सिक्स क्वेश्चंस आपके आए हुए हैं इंक्लूसिव एजुकेशन, जिसको समावेशी शिक्षा कहते हैं, जिसमें स्पेशल नीड वाले बच्चे जो है वो होंगे। तो ये छह क्वेश्चन इससे आए हुए हैं। पेडागॉजी, लर्निंग एंड पेडागॉजी का ये थर्ड टॉपिक है जो दस नंबर की वेटेज रखता है सिलेबस के अनुसार, लेकिन इससे क्वेश्चन कितने आए हुए हैं? छह। ठीक, क्योंकि जो बाकी क्वेश्चंस भी हैं वो उस साइड ही चले जाते हैं अगर आपने वो अच्छे से पढ़ लिया तो। ठीक है ना, तो ये एक बेसिक सी बात है कि हम इस चीज को समझ के रखें। कितने? आठ क्वेश्चंस, एट क्वेश्चंस या एट मार्क्स, एक नंबर का एक क्वेश्चन होता ही है। ठीक, वैसे ही दस नंबर की है वेटेज, लेकिन क्वेश्चंस अगर हम देखेंगे इस बार के पेपर में आठ क्वेश्चन के करीब है, लगभग जितनी वेटेज जिस टॉपिक को दी है उतने ही क्वेश्चंस आए हुए हैं। लेकिन पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलबर्ग महत्वपूर्ण हो जाते हैं इस हिसाब से, इंक्लूसिव एजुकेशन महत्वपूर्ण हो जाता है। पेडागॉजी, लर्निंग डिसेबिलिटी नहीं है सिर्फ इंक्लूसिव एजुकेशन। कई लोग सिर्फ डिसेबिलिटी को कि डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया ये रट लिया और समझ लिया भैया इंक्लूसिव एजुकेशन नहीं है, वो एक नंबर का क्वेश्चन है सिर्फ डिसग्राफिया पे, बाकी इंक्लूसिव एजुकेशन में बहुत कुछ आता है। ठीक है, C W S N children हो गए, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, वो तरह तरह के होते हैं। पेडागॉजी की अगर हम बात कर रहे हैं, learning and pedagogy, learning and pedagogy इसका नाम है बेसिकली कि सीखते कैसे हैं, गलतियां कैसे करते हैं बच्चे, ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस क्या होते हैं, मोटिवेशन क्या होता है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं एरर्स क्या करते हैं बच्चे, गलतियां क्या करते हैं, ये सारी चीज़ें पेडागॉजी वाले सेक्शन में आ जाती हैं, जो दस नंबर की वेटेज रखता है। तो टोटल कुल मिलाकर के हम देख सकते हैं थर्टी मार्क्स में से सोलह क्वेश्चन है बाल विकास, जिसमें से आठ क्वेश्चन है पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलबर्ग के, उनमें से भी चार क्वेश्चन है पियाजे और वाइगोत्स्की से। इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करें छह क्वेश्चन, पेडागॉजी जो है वो आठ नंबर की है। ये छह क्वेश्चन इसलिए हो रहे हैं क्योंकि एक क्वेश्चन इंडिविजुअल डिफरेंसेस का है जो चला जाता है अगेन चाइल्ड डेवलपमेंट में। खैर इतना डीप में जाने की जरूरत नहीं है। अगर हम बात करें, जो लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, कल भी कई लोग पूछ रहे थे, किसी भी अदर प्लेटफॉर्म पे मैं नहीं पढ़ाती हूँ अभी के लिए, ऑनलाइन सिर्फ करियरविल ऐप पे या फिर यूट्यूब पे आपके साथ जुड़ती हूँ। इसके अलावा आप कहीं भी कोई भी कोर्स ना लें, है ना। आई थिंक हज़ार और बारह सौ में दोनों पेपर वन पेपर टू इस तरह का आपका फ़ी प्राइस है। एक बार आप करियरविल पे जाके ये जैसे आप व्हाट्सएप डाउनलोड करते हैं वैसे डाउनलोड करेंगे, और एक्सपीरियंस टीचर्स हैं सारे अलग अलग जो ऑनलाइन ऑफलाइन पढ़ाते आए हैं, पढ़ा रहे हैं। और अगर आप सीटेट की बात करेंगे तो सीटेट में जो सबसे ज़्यादा स्कोर है 143, 141, 140 हर साल अगर आप देखें, ये सिर्फ मैं कहने के लिए नहीं कह रही हूँ, भूल जाइए बैच को, वैसे भी आप लोग अगर सिर्फ देखेंगे आप इतने इंटरव्यूज देख सकते हैं चैनल पे। कहने को आजकल हर व्यक्ति यही कहता है कि हम बेस्ट करते हैं और हर किसी को अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए कि हाँ जी हम बेस्ट कराते हैं, बट जो हाई स्कोरर्स हैं वो हर बार अगर आप देखें या तो बैच से निकलते हैं या Let's Learn से जुड़े होते हैं। ये उनका प्यार भी है Let's Learn को लेके, इसमें सिर्फ मेरी मेहनत नहीं है। देखिएगा अगर हम बात करें, और कुछ इंटरव्यूज आपको कल और परसों में भी देखने को मिल जाएंगे। अगर हम बात करें किस चीज़ की, कुछ क्वेश्चंस की, सिलेबस पे एक बार नजर मारे, है ना। जैसे एक क्वेश्चन है अकॉर्डिंग टू, अब मान लीजिए डायरेक्ट पियाजे और वाइगोत्स्की से नहीं है, बट कंस्ट्रक्टिविज्म पे पूछ लिया, रचनावाद जिससे वो लोग आते हैं, तो यहाँ पे टीचर की महत्ता ज़्यादा बढ़ जाती है इस सब्जेक्ट में। उसका रीज़न एक सिंपल है कि आपके लिए सब्जेक्ट एक तो नया होता है, दूसरा कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग यानी संप्रत्यात्मक समझ नहीं है। यदि कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है तो आप पढ़ के भी नहीं समझ पाएंगे। Practice plus conceptual clarity, conceptual clarity plus practice, दोनों में से किसी एक से भी काम नहीं चलेगा। अभी ऐसा नहीं हो सकता सिर्फ सिलेबस पढ़ लिया और बात खत्म हो गई। जो हमारे कोर्स चलेगा या जिस तरह से हम लोग डिस्कशन करेंगे इस पूरे सेशन में करियर पे भी, और आ, उसमें क्या रहेगा कि चैप्टर के साथ मेरा तरीका भी यही है, चैप्टर के साथ आपको जो भी क्वेश्चंस काम के हैं वो भी साथ साथ कराते हुए चलेंगे और प्रैक्टिस शीट्स और वो सब मिलता ही है ताकि चीज़ें क्लियर रहें। थर्टी आउट ऑफ थर्टी का टारगेट आप रख पाएँ और अचीव भी कर पाएँ। बहुत बार बहुत सारे लर्नर्स ने किया है पहले। अच्छा, अजर्शन और रीजनिंग के क्वेश्चंस जो हैं इस बार भी चार से पांच क्वेश्चन रहे हैं एक सेक्शन में अगर हम देखें। और जैसे एक क्वेश्चन है कि teacher should work hard to break down, ये मैं अलग से कराऊंगी एक सेशन में, है ना, ये क्वेश्चंस मैं आपको अलग से कराऊंगी। पहले एक बार देख लेते हैं, सिलेबस पे नजर मारते हैं। आज एक ओवरव्यू की क्लास है ये, है ना, ऐसा नहीं है कि बहुत डीप में जाके हम कुछ पढ़ रहे हैं, लेकिन हम अपनी स्ट्रेटजी बना रहे हैं कि पढ़ें क्या। अगर हम घर से निकलते हैं, भैया गूगल मैप में डाल के निकलता है आजकल हर इंसान, हर समझदार व्यक्ति, जहाँ की लोकेशन भी मुझे पता होती है, जहाँ का रास्ता भी पता होता है, वहाँ भी लगा करके निकलते हो आप। क्यों? क्योंकि समय कितना लगेगा ये तो पता लग जाए कम से कम, किस रास्ते पे जाम है, कौन सा टॉपिक मुश्किल लगेगा, ये सब पता तो लग जाए। तो जाना कहाँ है इसकी तैयारी हो रही है आज। अदरवाइज हम चैप्टर वन से शुरू कर सकते हैं डायरेक्ट। ये हर बार का यही है कि ओरिएंटेशन क्लास जैसा रहता है जिसमें हम पेपर टू पेपर वन दोनों के लिए सेम है सिलेबस, बस इतना सा फर्क होता है कि जो लिखते हैं लोग, जब आप पेपर सॉल्व करेंगे तो आपको पता नहीं लगेगा अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ाई की हुई है, अच्छी जगह से पढ़ाई की हुई है, है ना। इसमें मैं बार बार इस बात पे जोर दे रही हूँ कि अच्छी जगह से पढ़ाई की हुई है, क्योंकि अभी जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, नॉर्मल व्यक्ति जिसकी समझ बहुत अच्छी डेवलप नहीं हुई है, पेपर सॉल्व नहीं होता ठीक से। स्पेशली सीडीपी का इस बार का पेपर अगर आप उठाएंगे, जो आंसर की भी मैंने सॉल्व कराई थी, पूरे थर्टी में से थर्टी क्वेश्चन सही हैं दोनों ही सेक्शंस के, जबकि पेपर थोड़ा सा language wise moderate to difficult की तरफ था, इजी टू मॉडरेट नहीं था, मॉडरेट टू डिफिकल्ट की तरफ था, ठीक है ना। तो अगर हम बात करते हैं चाइल्ड डेवलपमेंट की, बाल विकास की, पंद्रह नंबर का वेटेज है। और इसमें अगर हम देखें यहाँ पे टॉपिक कितने हैं देख लेते हैं। तीन सेक्शन है टोटल, जिसमें से चाइल्ड डेवलपमेंट एक है, इंक्लूसिव एजुकेशन एक है, पांच नंबर का, तो पंद्रह प्लस पाँच कितने बन गए। सिलेबस को समझना महत्वपूर्ण है अभी के लिए कि अगर हम बात करें यहाँ किस चीज़ की, तीन सेक्शन, तीन सेक्शन कौन से अपने, चाइल्ड डेवलपमेंट सीडी जो दस नंबर का वेटेज है, बिल्कुल सिलेबस से हटता नहीं है पेपर, सीटेट में फायदा यही है। इंक्लूसिव एजुकेशन समावेशी शिक्षा जो पाँच नंबर की वेटेज है, यानी दोनों मिलाकर कितने हो गए पंद्रह। और तीसरा सेक्शन है एक जिसको लर्निंग एंड पेडागॉजी कहते हैं कि पढ़ाते कैसे हैं और लर्निंग का टॉपिक है, ये अपने आप में दस नंबर का है। तो दस और दस, ये तो उल्टा पड़ गया हमारे लिए, पंद्रह, सॉरी ये पूरा पंद्रह नंबर का है, फिर द ये पंद्रह है, हल्का सा कंफ्यूजन है, उम्र हो गई मुझे लगता है, देखिएगा। पंद्रह नंबर की ये सीडी है यानी चाइल्ड डेवलपमेंट, पाँच नंबर का ये है और दस नंबर का लर्निंग एंड पेडागॉजी है। तो टोटल मिलाकर के पंद्रह और पाँच बीस और दस तीस, तो ऐसे ही टोटल नंबर बनते हैं। और अभी हमने देखा कि सोलह नंबर के क्वेश्चन सीडी से आए हुए हैं, छः नंबर इंक्लूसिव एजुकेशन और आठ नंबर वहाँ। सबसे महत्वपूर्ण जो है वो इसमें ये वाली यूनिट है, अगर ये आपकी बहुत अच्छे से हो गई बाकियों को समझने में मदद मिलेगी, क्योंकि इंक्लूसिव एजुकेशन भी आप बहुत हद तक समझ जाते हैं जब आपको चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन आती हो, जब आपको इंडिविजुअल डिफरेंसेस का टॉपिक आता हो, जब आपको जेंडर का टॉपिक आता हो, जब आपको सोशलाइजेशन यानी समाजीकरण का टॉपिक आता हो, यानी जब आपको ये पता है कि बाल केंद्रित शिक्षा क्या होती है तो आप अपने आप ये समझ गए कि बच्चे को केंद्र में रखना है। तो इंक्लूसिव एजुकेशन की जब बात आएगी तो आप सबको साथ लेकर के चलेंगे। इंडिविजुअल डिफरेंसेस यानी व्यक्तियों में विभिन्नता होती है, सारे बच्चे एक जैसे नहीं हो सकते, ये आपको कहाँ समझ में आना है, यहीं आ जाएगा। जेंडर क्या होता है, यहीं आ जाएगा समझ। सोशलाइजेशन क्या होता है, समाजीकरण, बच्चा बड़ा होता है कैसे समाज के तौर तरीके सीखता है, यहीं समझ आ जाएगा। तो जब इतने टॉपिक आप यहाँ पढ़ चुके होंगे तो ये बाकी सब तो कॉम्बो एक तरह से आ, क्या कहेंगे उसको, एक एड ऑन है, क्योंकि आपकी समझ जो है ये पंद्रह नंबर बना देंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है ये पंद्रह नंबर है, बाकी के पंद्रह नंबर आप पढ़ेंगे, हम ऐसा नहीं है नहीं पढ़ेंगे, डीप में पढ़ेंगे प्रॉपर, लेकिन ये वाला जिनके पंद्रह नंबर, समय भी सबसे ज्यादा इसी में लगता है। और अगर आप किसी भी सब्जेक्ट के मुकाबले अगर देखेंगे, जो लोग हिस्ट्री वगैरह की तैयारी कर रहे हैं उसको छोड़ करके जो पेपर टू वाला सिक्सटी नंबर का पार्ट है, सबसे ज़्यादा समय सीडीपी को पढ़ने में लगता ही है, ठीक है ना। तो ये कहानी है पंद्रह प्लस पाँच प्लस दस की। तो समझते हैं पहले पंद्रह नंबर का ये चाइल्ड डेवलपमेंट, पहला ही टॉपिक है concept of development and its relationship with learning. विकास क्या है, इसका अधिगम के साथ संबंध क्या है। अब जो लास्ट में पेडागॉजी में अधिगम आना था वो यहीं पे आप थोड़ा सा समझ जाएंगे कि लर्निंग क्या होती है, विकास के सिद्धांत क्या होते हैं, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट, अनुवांशिकता यानी आपके जेनेटिक्स का क्या प्रभाव पड़ता है, सोशलाइजेशन की प्रोसेस यानी समाजीकरण की प्रक्रिया। एक एक टॉपिक से क्वेश्चन आता है, आप छोड़ नहीं सकते कुछ भी, ठीक। पियाजे, वाइगोत्स्की एंड कोहलबर्ग अभी बताया आठ नंबर के आए हैं ये तीन टॉपिक इस बार भी, हर साल आते हैं, ऐसा कोई पेपर नहीं मिलेगा आपको आज तक का जिसमें पियाजे, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग से टॉपिक ना आता हो और मल्टीपल क्वेश्चंस ना आते हो। बाल केंद्रित शिक्षा, child centred and progressive education, इस पे भी अभी क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन घुमा के पूछ ले, अभी दिखाऊंगी आपको। अगर हम चलें इसी की अगर हम बात करना चाहें तो एक मिनट देख करके हम देखेंगे थोड़ा सा क्वेश्चन इससे कैसे पूछा गया है, है ना। पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो, अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ाई की है आपको फर्क नहीं पड़ेगा। अभी मैं कल या परसों में जब भी मुझे थोड़ा समय मिलेगा मैं आपको दोनों ही सेट प्रॉपरली सॉल्व करके आपके सामने यहाँ यूट्यूब पे भी डिस्कस करेंगे हम लोग, और देखिएगा आप कि कैसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप पेपर वन सॉल्व कर रहे हैं सीडीपी का या पेपर टू, अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी है तो ठीक है, तो वो ज़रूरी है। अगर हम बात करें यहाँ पर, ये हम बात कर रहे थे किस टॉपिक की, प्रोग्रेसिव एजुकेशन की, तो प्रोग्रेसिव एजुकेशन पे आएंगे। कोई तो क्वेश्चन डायरेक्ट इस बार भी पूछा ही हुआ था, पूछा तो जाता ही है, बस घुमा करके कई बार पूछ लेगा। ये अजर्शन और रीजनिंग का क्वेश्चन है, और ये अजर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चन से डरने की जरूरत नहीं है, इनको पढ़ के समझने की जरूरत होती है बस। इसके अलावा अगर हम बात करें, ये प्रॉब्लम सॉल्विंग जो लास्ट पेडागॉजी वाला सेक्शन है वहाँ से क्वेश्चन है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं learning based question, physical growth and development follow the dash pattern, इसमें बहुत लोग इस बार उलझे थे, जबकि इतना आसान क्वेश्चन है, सेफेलोकॉडल और प्रॉक्सिमोडिस्टल हर बार करते हैं हम लोग, है ना। वो शायद पेपर टू में है, या तो जो प्रोग्रेसिव एजुकेशन वाला क्वेश्चन जिसकी मैं अभी बात कर रही थी, ये प्राइमरी और ये डिस्ग्राफिया वाला क्वेश्चन, मतलब इतना कोई मुश्किल बात नहीं है, लेकिन पूछने का तरीका स्पेशली पेपर टू की लैंग्वेज इस बार थोड़ी सी ज़्यादा डिफिकल्ट थी, लेकिन अगेन सिलेबस सेम है। पेपर वन में क्या होता है, छः से चौदह वर्ष के बच्चे को ध्यान में रखना है, छः से ग्यारह वर्ष, क्योंकि प्राइमरी में कक्षा एक से पाँच का बच्चा जो है वो इसी में होगा, और ग्यारह से सोलह के बीच के बच्चे को ध्यान में रखना है जब आप पेपर टू सॉल्व कर रहे होते हैं। हालांकि इसकी ज़रूरत कभी पड़ती नहीं है क्योंकि सारे कॉन्सेप्ट्स आप उसी तरह से पढ़ते हैं, लेकिन किसी क्वेश्चन में फंसते हैं तो ये अप्रोच काम आ जाती है, और आपके सिलेबस में मेंशन भी है। छः से ग्यारह वर्ष का बच्चा पेपर वन, ग्यारह से सोलह पेपर टू, सिलेबस बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है, सिलेबस में कोई अंतर नहीं है, चाहे वो पेपर वन का हो पेपर टू का हो, वर्ड टू वर्ड सेम है, ठीक है ना। चलिए खैर, और ये क्वेश्चन अभी क्वेश्चन एज सच नहीं करते हैं, कर सकते हैं। एक अजर्शन यानी अभिकथन दिया हुआ है, देख लेते हैं, चलो एक मिनट लगा करके। एक अभिकथन दिया हुआ है, इन क्वेश्चन से बहुत डरते हैं स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन से, और एक रीजन दिया हुआ है। देखिए सिलेबस चेंज नहीं हुआ है सालों साल से, 2011 में चीज़ें थोड़ी सी, 2013 के बाद से तो मुझे लगता है कोई विशेष परिवर्तन आया ही नहीं है, तो आज तक सिलेबस चेंज हुआ ही नहीं है। तो अब क्वेश्चन पूछने का तरीका बदल दिया इन्होंने क्योंकि सिलेबस चेंज नहीं हुआ। तो अगर हम देखें अजर्शन, तो teacher should work hard to break down students stereotypes of particular ethnic groups, यानी शिक्षकों को विद्यार्थियों में विशेष जातीय समूहों के बारे में रूढ़िवादिता को तोड़ने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए। अब विशेष जातीय समूहों के बारे में रूढ़िबद्धता क्या है कि किसी विद्यार्थी में यह है कि इस कास्ट के, इस जाति के लोग, इस धर्म के लोग, इस तबके के लोग, इस मोहल्ले के लोग, कुछ भी हो सकता है, इस तरह के कपड़े पहनने वाले लोग, इस रंग के लोग, सफेद, काला, गोरा, ये सब भी बहुत चलता है, या किसी को कोई दिक्कत है तो इस तरह के लोग खराब होते हैं या कमजोर होते हैं या ये होते हैं या लड़कियां ठीक नहीं होती, कुछ भी आ सकता है इसमें। स्टीरियोटाइप किसी भी एक विशेष वर्ग को लेकर के यदि है तो टीचर को पूरी मेहनत करनी चाहिए कि धर्म, जाति, संप्रदाय कौन कैसा दिखता है, बोलता है, क्या लैंग्वेज, क्या उसकी चॉइसेस हैं, इस आधार पे हमें एक स्टीरियोटाइप यानी हमारे दिमाग में एक पहले से ही एक फिक्स पैटर्न नहीं बना लेना चाहिए कि इस जाति का व्यक्ति है, इस तरह की शक्ल है तो ये ऐसा ही होगा, खराब ही होगा, इस तरह के कपड़े पहनता है तो खराब ही होगा, तो ये क्या हुआ, या कोई लड़की फटी हुई जीन्स पहन के जा रही है तो हम कह रहे हैं यार ये खराब कैरेक्टर होगा, तो ये क्या एक तरह का स्टीरियोटाइप है। तो स्टीरियोटाइप को तोड़ने के लिए टीचर्स को कड़ी मेहनत करनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। कई टीचर हालांकि प्रमोट करते मिल जाएंगे बट, बट खतरनाक टीचर हैं, वो सही मायने में टीचर नहीं कहेंगे उनको, कई बार अनकॉन्शियसली भी व्यक्ति कर देता है, सबकॉन्शियसली कि उसको पता ही नहीं होता। तो ये बात एकदम सही है कि ब्रेक करने की कड़ी मेहनत टीचर्स को करनी चाहिए, तभी तो हम सब साथ में मिलकर के रह पाएंगे। भाई पॉलिटिशियन थोड़ी है टीचर, करना तो खैर उनको भी एक ही चाहिए, लेकिन धर्म के आधार पे अगर टीचर्स भी यही करने लग जाएंगे, आपकी पर्सनल प्रेफरेंस अलग हो सकती है, हो सकता है आप किसी धर्म को, किसी जाति को मानते हो, हालांकि न्यूट्रल होना चाहिए बट मानते हो, मान लिया, लेकिन आप क्लासरूम में बच्चों के साथ इस चीज को, अपने बायस को नहीं रिफ्लेक्ट कर सकते कि हाँ मुझे भी ये जाति पसंद है, तुम्हें भी ये पसंद है, चलो अब बाकी लोग खराब हो गए, ये नहीं करना है। एज अ टीचर आपको सेंसिटिव रहना है। ये बात तो सही है, आपको भरपूर मेहनत करनी है कि स्टीरियोटाइप को, एक रूढ़िबद्धता को, जो दिमाग में एक तरह का विचार बन गया है कि लड़के ये नहीं कर सकते, किसी भी आधार पे स्टीरियोटाइप बन सकता है, चाहे वो जाति के आधार पे हो, जेंडर के आधार पे हो, समाज के आधार पे हो, कोई भी आधार हो सकता है। तो ये बात सही है। इसका रीजन क्या दिया है? A key educational objective is to enable students to engage in critical self reflection. यानी इसका कारण क्या दिया है, क्यों करनी चाहिए भाई रूढ़िबद्धता को तोड़ने का जो भरसक प्रयास है टीचर्स को क्यों करना चाहिए? रीजन दिया है, शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य विद्यार्थियों को समालोचनात्मक आत्मचिंतन के लिए प्रोत्साहित करना है, क्योंकि एजुकेशन सिर्फ रट्टे लगाना नहीं है। अभी हमने जो इतनी बातें की, क्या सिर्फ हम उसमें रट्टे की बातें कर रहे हैं? क्या हम सिर्फ सिलेबस पे अटके पड़े हैं? नहीं, रियल लाइफ से जोड़ करके पढ़ रहे हैं। तो या आपको सोचने पे मजबूर कर रही हैं वो बातें, है ना। तो अगर हम देखें तो शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य यानी one of the a key educational objective क्या है, is to is to enable students to engage in critical self reflection, कि आप समालोचनात्मक रूप से खुद को भी क्वेश्चन करके देख पाएं। हर चीज जो भी आपके सामने आ रही है जस्ट आप मान नहीं ले रहे हैं, है ना, आप एक एक क्वेश्चन लगाते हैं उस पर, उसको हर एक पक्ष में देखते हैं, क्या क्या उसमें अलग अलग पर्सपेक्टिव हो सकते हैं, परिप्रेक्ष्य हो सकते हैं, किस किस नजर से क्या कौन सा कौन सा चश्मा लगा करके उसको देखा जा सकता है, है ना। जैसा चश्मा लगाते हैं वैसा रंग दिखता है, तो अलग अलग परिप्रेक्ष्य में अलग अलग एंगल से कैसे देखा जा सकता है किसी चीज को, इस बात को भी हमें बच्चे में इनकलकेट करना है कि उसकी सोच भी जागृत हो सके।
तो इसलिए स्टीरियोटाइप ब्रेक करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि एजुकेशन का एक उद्देश्य ये भी है कि बच्चा सेल्फ क्रिटिकल रिफ्लेक्शन भी कर सके, प्रकाश डाल के देखे क्या जो मैं कर रहा हूँ वो सही है, क्या मेरा ये बिलीफ सही है, हर चीज पे एक क्वेश्चन मार्क होना चाहिए, ठीक। और तब जाकर के एक एनालिसिस के बाद एक कंक्लूजन तक पहुंचे। बात एकदम सही है भाई, ऐसा इसलिए करना है क्योंकि एजुकेशन का एक की मोटिव ये भी है कि एक सेल्फ रिफ्लेक्शन आए बच्चे में, वो अपनी तरफ झांक करके देखे, सिर्फ दूसरों में कमियां ना निकाले। तो ये बात सही हो गई, दोनों बातें सही है और दोनों both A and R is true but R is not the correct explanation of A। जो आर है वो सही एक्सप्लेनेशन नहीं है, बिल्कुल गलत। मैं तो आपको चेक कर रही थी, ऐसे तो कहते हैं पुराने टीचर्स, चेक कर रहे थे हम तो तुम्हें कि तुम्हें पता है कि नहीं पता है ना। आंसर क्या सही होगा इसका? डी, कि both A and R are true and R is the correct explanation of A, कि ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है वो एक ही सही व्याख्या करता है। ऐसा बहुत बार हो सकता है कि जो आर है वो भी सही हो, ए भी सही हो, बट ए कुछ और गा रहा हो, आर कुछ और गा रहा हो। वो ए कैसा है? ए सही है अपनी जगह। मम्मी ने पूछा बेटा पानी पियोगे, आपने कहा मम्मी वो बहुत क्या कहें, मम्मी मेरा दिल टूट गया। मम्मी कह रही बेटा पानी पियोगे, आपने कहा मम्मी दिल टूट गया, बहुत बुरी लड़की थी, बेवफा निकली। मम्मी कह रही बेटा पानी पीने का पूछ रही हूँ, पेपर का क्या हुआ आज। तो दोनों अपनी अपनी जगह सही बातें कर रहे हैं, बट मैच नहीं हो पा रही बात। जो असर्शन था, जो स्टेटमेंट था मम्मी का, वो आपका रीजन मैच नहीं हो पा रहा उससे, है ना। तो कुछ का कुछ ही चल रहा है। तो वो वैसा हो जाता है कि ए और आर दोनों सही है, लेकिन वो एक ही सही करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। एक ही सही करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या होती? मम्मी ने पूछा पानी पियोगे, आप कहते हैं हाँ पी लूंगा मम्मी या नहीं पीऊंगी, व्हाट है ना। लेकिन आप कहीं और ही चले गए, तो आपने सही रीजन नहीं दिया उस स्टेटमेंट का जो मम्मी ने पूछा था। कूटेंगी मम्मी एग्जैक्टली। तो ये क्या हुआ, ऐसी हंसी मजाक में पढ़ते हैं हम लोग, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ये क्या हुआ, दोनों बातें अपनी अपनी जगह सही है, लेकिन इस स्टेटमेंट के साथ आपका रीजन सही नहीं है, अब आपकी कुटाई होने वाली है, ठीक है ना। तो बस उसमें उतना ही हो जाता है कि ए और आर दोनों सही है, बट आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ए की, जबकि यहाँ पे दोनों चीजें जो है सही है। रीजन भी सही है कि एजुकेशन का एक मोटिव है, ठीक है। चलिए।